फ्रेंड्स, बारिश के मौसम आते ही समोसे और पकौड़े खाने का बहुत ही मन करता है तो आज हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं, क्रिस्पी नाश्ता बनाने वाले हैं और वो भी गेहूँ के आटे से। तो चलिए बनाते हैं गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। यदि आप एक बार ये बनाकर खा लेंगे तो आपको कभी भी समोसे और पकौड़े बनाने का मन नहीं करेगा। आपको ये नाश्ता इतना अच्छा लगेगा, क्रिस्पी लगेगा और टेस्टी भी लगेगा और गेहूँ के आटे से बना है तो अच्छा भी है। तो चलिए बनाते हैं ये टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर आटा लिया है तो मैं यहाँ पर एक बोल आटा ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से जितने क्वांटिटी में आपको बनाना है उस हिसाब से आप ले सकते हैं। जिस बोल से हमने आटा लिया है उसी बोल से आधा बोल हमें सूजी लेना है, सूजी या रवा। तो मैंने यहाँ पे आधा कटोरी सूजी लिया है। जिस कटोरी से आप सूजी लेते हैं, आटा लेते हैं, उसी कटोरी से आपको सूजी लेना है, क्योंकि आधा आधा आपको बांट के आपको हिसाब से लेना है। तो उसी हिसाब से जिस क्वांटिटी में आपने लिया है आटा, उसी हिसाब से आपको सूजी भी ऐड करना है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पर डाल रही हूँ जीरा का पाउडर और इसके साथ मैं यहाँ पर डालूंगी चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए। और अगर आप चाहें तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं यहाँ, और फिर नमक डाल दीजिए। और इसके बाद थोड़ा सा हरा पत्ता, धनिया का हरी पत्ती आप काट के रख लीजिए, बारीक कटे हुए धनिया पत्ती डाल दीजिए। और इसमें हमें थोड़ा सा ऑयल डालना पड़ेगा, या तो आप चाहें तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जिस चीज़ से फ्राई करेंगे वही चीज़ डालिएगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसमें दो से तीन चम्मच आप तेल डाल दीजिए। जिस क्वांटिटी में आपने आटा लिया है उसी हिसाब से आपको यहाँ पे तेल डालना है। तो मैं यहाँ दो चम्मच तेल डाल रही हूँ, यदि ज़रूरत पड़ेगा तो एक चम्मच और ऐड कर दूंगी। और इसे अच्छे से मसल कर हमें तैयार कर लेना है, आटे को मिक्स करना है। आटा मिक्स होने के बाद तीन से चार चम्मच आटा हमें निकाल कर अलग रख लेना है। एक कटोरी आप ले लीजिए, उसमें अलग से निकाल लीजिए। और इसके बाद हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका आटा तैयार करना है। तो आटा तैयार हो गया। इसे थोड़ी देर हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आटा बहुत ही अच्छे से तैयार है। अब हमें क्या करना है, जो हमने आटा कटोरी में निकाल के रखा है, जिस बोल में रखा है, उसमें हमें पानी डालकर इसका घोल तैयार करना है। पतला सा घोल तैयार कर लीजिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, थोड़ा सा मीडियम रखिए। तो इसमें थोड़ा सा हम कलर ऐड करने के लिए इसमें आधा चम्मच हल्दी भी का भी हल्दी डाल देंगे, हल्दी पाउडर। तो उसे डालकर आप इसको मिक्स कर दीजिए। और इसके बाद इसे हमें साइड में रखना है। अब हमें आलू तैयार करना है जो हमें भरावन के लिए चाहिए। तो देखिए घोल का घोल तैयार हो गया है। अब हमें आलू को क्या करना है, लच्छेदार आलू तैयार कर लेना है उबले हुए आलू से, या फिर आप मैश लीजिए। और उसके बाद इसमें हरी मिर्च, काली मिर्च, जीरा का पाउडर, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, थोड़ा सा चा, चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार। और इसमें आप चाहें तो लहसुन मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स यूज़ किया है। और धनिया की पत्ती काट कर हमने यूज़ कर दिया है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप चाहे तो यदि आपको प्याज का स्वाद पसंद है तो प्याज भी डाल सकते हैं। अब हमें जो हमने आटा तैयार किया है, इसके दो बड़े गोले बनाने हैं। आधा आधा मैंने इसे फिफ्टी फिफ्टी कर दिया है और इसे हमें बड़ा बेलना है रोटी की तरह। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप बिल्कुल, आप एक बार बना कर देखिएगा, आपको इतना इजी लगेगा कि आप इसके आगे कुछ और बनाना ही नहीं चाहेंगे, क्योंकि समोसे बनाने में भी मेहनत लगता है। तो बस इसे बनाकर खाइए इस बारिश में, फटाफट से आप इसे तैयार कर सकते हैं। बस जो भी हमने मसाला तैयार किया आलू का, इसे अच्छे से फैला दीजिए। एक साइड से पकड़ के इसे दबाते हुए आपको इसे फोल्ड कर लेना है। ये हो गया फोल्ड। इस तरह से साइड साइड से आपको सारे को कट कर लेना है। जैसे ही कट हो जाए, इसके बाद हम क्या करेंगे, एक एक को निकालेंगे और दोनों हथेलियों से दबाते हुए इसे इस तरह से चपटा करेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको सारे तैयार करने हैं। उसके बाद जो हमने घोल तैयार किए हैं, इस घोल में एक एक को हमें डालना है और हल्का हल्का इसे हिलाना है ताकि ये कवर हो जाए इस घोल में। और साइड से थोड़ा सा निकाल दीजिए ताकि इसका जो लिक्विड है वो निकल जाए, ज़्यादा न रहे। और फिर तेल गर्म करने के बाद हमें एक एक को डालना है। तो इस तरह से सारे को हमने तैयार कर लिए हैं। अब घोल में एक एक करके डालेंगे और तेल में डालते जाना है और इसे हमें फ्राई करना है। जैसे ही एक साइड फ्राई हो जाता है तब आप इसे पलटकर दूसरे साइड फ्राई कर लीजिए। गोल्डन ब्राउन कलर हो जाए, जैसे समोसे को फ्राई करते हैं उस तरह से जैसे इसका कलर आ जाए, बस आप समझ लीजिए ये रेडी है। अब इस नाश्ते को आप चाय के साथ, ग्रीन चटनी के साथ, सॉस के साथ सर्व कीजिए और बारिश के टाइम बहुत ही मजा आएगा खाना खा इसे खाने में। तो चाय के साथ जब भी आप इसे snacks में सर्व करेंगे आपको बहुत मजा आएगा। समोसे बनाने में जितनी मेहनत लगते हैं उससे कम मेहनत में ये तैयार हो जाता है।
आपको इसके आवाज़ से समझ में आ गया होगा कि ये कितना क्रिस्पी है। तो इसी तरह से आपको दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेना है। दूसरे बैच को भी उसी तरह से आपको घोल में एक एक करके डालना है। तो घोल में ऐसे ही डालिए और फ्राई कीजिए। बहुत कम समय में, लगभग दो मिनट में ये फ्राई हो जाता है। बहुत जल्दी फ्राई होता है और इसे फ्राई करना बहुत ही आसान है। बारिश के टाइम आप इसे बनाकर खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। और मेरी गारंटी है कि आपको समोसा के समोसा और पकौड़े बनाने से आपको यही बनाना ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि बनाने में भी इजी है और खाने में भी ये टेस्टी लगेगा वो सबसे। तो इस बार बारिश में इसे ज़रूर ट्राई करें। बिल्कुल नई रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक comment ज़रूर कीजिएगा और इसके बाद इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक comment करना बिल्कुल ना भूलें। आपके एक लाइक एक comment से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, सारे यूट्यूबर को मोटिवेशन मिलता है और वो आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए और सोचते हैं। तो आपका एक लाइक एक comment comment बहुत मायने रखता है। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और इजी और टेस्टी रेसिपी के लिए देखते रहिएगा NS HOMETIPS. तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर नाश्ता लग रहा है। गर्मा गर्म सर्व करेंगे तो यकीन मानिए आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो एक बार इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। यदि पसंद आए तो आप इसे बार-बार भी बना सकते हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम ऐसे ही कुछ और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए NS HOMETIPS और इसी तरह इजी टेस्टी रेसिपी के साथ मैं मिलती हूँ फिर आपके साथ दूसरे video में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.